आज हम लोग एक रूब्रिक की बात करेंगे इसका नाम है इस रूब्रिक को डाक्टर प्रफूल सर बहुत जादा यूज करते थे डाक्टर प्रफूल सर और जितने भी लोग प्रेडिक्टिव फालो करते हैं वो इस रूब्रिक को बहुत यूज करते हैं कि रूब्रिक क्या है और इससे किस तरह से इसको हम समझेंगे इस पर आप चर्चा करते हैं कि रूब्रिक मैंने उठाया है कम्प्लीट डैनमिक्स से कम्प्लीट डैनमिक्स जो लेटेस्ट रिपर्टरी है यहां पर बराइटा कार्व बराइटा आयोड केलकेरिया क्राव टोरिक एसिट हिरोइन ओच आइडियम लाइकोपोडियम प्रेट्रोलियम लैटिना प्लूटोनियम नाइट्रिकम पल्स सेलीशिया इस्टैर सिफलाइनम यह सारी दमाएं दी कुई है तो अगर हम इनको देखें तो यह दो तीन चार पांच छे साथ आठ न सबसे पहली चीज है अर्धनारिश्वर संकर भगवान का एक रूप है अर्धनारिश्वर जहां पर जो राइट साइड है वह आकूपाइड है श्यू भगवान द्वारा और जो लेट साइड है वह माता पार्वत्ती जो राइट लेट के कांसेट को भी आप समझते होंगे कि हमारा जो इमोशनल पार्ट है वो लेट है और जो हमारा लॉजिकल पार्ट है वो राइट है अगर हम योग के उसमें जाते हैं तो वहां पे हम आपको पिंगला और इडा पिंगला यहां पे sun channel है और जो इडा है वो वहां पर मून है जैसे यह डाइग्राम जो दिखा रहा है इसमें गलत दिखा रहा है यह जो इड़ा नाड़ी होती है यह मून चैनल है और सुसमना इसका मिडल पाथ होता है अब यहां पर आप आजाओ इमोशन को हम लोग में साथ डोनेट करते हैं एस्टोलाजी में मून से और नियाय को लॉजिक को कुछ डिनोट करते हैं संद्र यहां पर संद्राइड आई को भी सो करता है जैसे कि मैंने पहले लेक्चर भी गया था लेप्ट आई इस मून इवन राइट लेप्ट जो ब्रेस्ट है वो भी जो लेप्ट ब्रेस्ट है वो मून से और राइट ब्रेस्ट वह है आपके संद्र से कि सूर्य कि हमारी कि पिंगला को पिंगला सकती को करता है और यह इड़ा सकती को सब्सक्राइब छुश्व इसका मल्व है किसी वी इंसान के अंदर दो तरीके के वित तो हेरा हारमोन के सद्हें से बात करें तो यह पिल यह दोनोंनों का अगर व्यायर्मियर्स है इसे PCOD में होता है, लेकिन कई बार वो naturally हो जाता है, तो ऐसी condition में, जो बच्चे पैदा होते हैं, वो effeminate होते हैं जैसे एक अपसे बच्चल की मूवी आई थी, उसमें वो effeminate था करंग जोहर, by birth ही effeminate है, I was effeminate as a child and I used to have sleepless night, over that fact I am different from other children इनकी किताब आई है, Unsuitable Boy, उसमें नोंने इस बात का खुलासा किया, की करंग जोहर एक effeminate personality है इनको आप जानते हैं, इन्होंने भी काफी effeminate role भी किये और ये जो इनका look है, अगर आप इसपोटा दो तो ये पितेज देशमुक, एक आप यूट्यूब पे देखेंगे, अनुरुद्धा चार जी हैं, वो भी काफी effeminate personality है, उनको भी चच्चा करेंगे, तो ये रूब्रिक जो है effeminate, इसमें अलग-अलग दवाएं हैं, और वो अलग दवाओं के source क्या है, तो जैसे उस रूब्रिक में एक दवा है, लूटोनियम नाइट्रिकम, इस दवा का जर्मी सेर ने 2005 में एडिशन किया, यानि ये रूब्रिक तो बहुत पराना है, अब ये रूब्रिक कितना पराना भी आपको हैनानी होगी, इस टेफिस एगरिया, इस टेफिस एगरिया रूब्रिक को नाइन्टी एट्टी फाइब में डाक्टर विथालकरसन ने एडि किया था, बाद में इस रूब्रिक को क्लिनिकली, क्लिन अडिशन जब डाक्टर विजेकरसन ने दिये, तो 2011 में इसको एडि किया गया, फिर सलीशिया, अब आप देखोगे तो सलीशिया को सबसे पहले, अगर एक एफेमिनेट रेमडी के किसी रूप में किसी ने बताया है, वो डाक्टर जेपी गलावर्डिर है, जिनकी रेपर्टरी अठ्रा सत्तानवे में आई थी, इसका मनलब एफेमिनेट रूपरिक कोई नया रूपरिक नहीं है, या कि पुराना रूपरिक है, जो 25-year-old रूपरिक है, यह कोई नया रूपरिक नहीं है, फिर दको यह है, माइन्द इफेमिनेट दवाई है हिरोईनम और इसको एड़ किया है, स्नो डॉन ने अनिस सो टानवे में, ठीक है, इसको उननिस सो टानवे में एड़ किया गया है, जो दवा का नाम है हिरोईनम, यह प्लांट इंग्डम से है फिर रुब्रिक है एक और यह गलावर्डिन ने रफ्था सतान्वे में एड़ किया था फिर प्लेटिनम मेटेलिकम यह भी गलावाडिन का एड़ किया हुआ है फिर एक दवा है ओस्टेनियन एक्वा ओस्टेनियन वाटर की बात करते हैं गर तो यह एबरेल एच रिजर एड ने में 1999 में किया था तो अगर हम इसको यहां से देखें तो 2005 लेकिन उससे पहले भी यह 1998 1999 1998 1999 और दो हजार पांच में एजो तीन नए दवाएं आई है उन दवाओं को भी एड़ किया गया सबसे लेटिस्ट में अब ह मोग यह थोड़ी सी जैसे कलकरिया कार्व की बात भी करते हैं कलकरिया कार उख को भी 1890 अधिकेया अब अब इसका मदलब हम यह देखें कि गे डाटर प्रफुल सर ने क्या-क्या एड किया है तो डाटर प्रफुल्टर ने यहां पर पर राईटा कार्व को यह प्रयूट। किया है फ्लोरिक एसी टिगम को आईडियम को और सिफलाइनम को यह डाक्टर प्रफुल सर्ण ने पेट्रोलियम को प्रोव सर्ने एडिकिया तो यह अधिशन बीब ईंबार्मटर का है कि अब इसमें से हम लोगर बात करते ह êtes वहां की हचंइन एक्वा की बात करते हैं तो हो जो सबसे चीज़ है कि टेलीविजन वादिवेट करके और यहां पर यह दवा इसमें क्यों बही है वह इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पे उसके अंदर कुछ एंगर है चीजे ऐसी है जो उसके साथ वी जैसे यहां पर देखुँ लिखा है एंगर फैमिडी टूवर्ड पैरेंट्स एंगर टूवर्ड मदर इनलाव एंगर टूवर्ड फैमिली यह जो बच्चे में उसा न इंटिटी को डिश्टर्व किया और वो बच्चा अपने को मेल अगर वो मेल है वो मेल ना समझ के अपने को फिर मेल समझना जरू कर देता है इसलिए उसकंद्र ना गुस्सा भरा हुआ है देखो यहां पर क्या लिखा है डिसकार्ड एग्रिवेट बिट्विन डिलेट्व ड इस ओबिडिन चिल्डेन डिवर्ट सेप्रेशन इल्मेंट फ्राप जो बच्चों के माता पिता में बहुत ज्यादा जगड़ा होता है वहां से यह बच्चे डबलब होना सुरू करते हैं और उनमें इफेमिलेश्य आना सुरू हो जाती है अगर हौच की बात करते हैं तो यह हॉच वही दो हुच किया करता है वह अपने पार्टनर से अपने यह आदेर मिल्यसन क कुंसों नहीं मिलाजन कर लो और वह यह जाता है इस इस उन्हों मेर्जियर जाता है मृते तो यहां पर जो उसको उसका बच्पन है वह कहीं नहीं दिस्टरब रहा है सेम लेते हैं कि वह क्यों जाते हैं तो प्लॉटरिनियम नाइटरिकम में देखो एंगर चिलने फिर उसी तरह से लेकिन यहां पर यहां पर जो इंगर है यहां पर दो चीजे बहुत इंपॉटरिन नाट्रियम की एक तो है एलमेंट फ्रांप सीजेरियन बच्चे जो होते हैं आज कल बहुत जादा से जिएरियन बच्चे लें लगे हैं और चियर फुलनेस ऑर्डर बाइक रेटिक यह क्योंकि यह मैटलिक ह है कि अब वो क्यों गया तो यहां पर जो बच्चा है वो बच्चा अपनी आडेंटिटी को कैसे लूज करता है और वो आडेंटिटी को जैसे उसने लूज किया वहां से वो फिर हो में भी जाएगा और इन मैनस में भी जाते हैं दोनों चिदनी दवा मैंने यहां उठाई है को अधिकतर दवाय को मैंने लेंगे जहाइए पलिटना हो यहां पर आडेंटि लिवर्वर्सल है कंुजन से ज्यादा नर्वस्नेस नटियूदन सीजेरियन प्रेस्नेस नर्वस नटियू तो यहां पर जो भी है दिक्कते वो आडंटियू रिवरसल की हो गई है वो क्यों होती है उसके कभी किसी दिन तो अभी हम तरफ आपको याद करने के लिए बता रहे हैं कि हम यह कैसे इसको किन किन दवाओं को याद रखेंगे कि कौन कौन से दवाएं इस पूरीक में आती है ठीक है तीसरी दवा है heroine में यहां पर इवन क्या है कि इसको जो ड्रीम आते हैं ड्रेस ड्रेस वुमन ली फोर सेकंड फीलिंग है बहुत ज्यादा और वह बहुत ही ज्यादा एमॉरस और सेक्ष्वल्टी और इंडियल मेटिसिन है बट यहां पर फिर हो गया है अधिक है तो यह कि यह रूप्रिक आपको एक मिलेगा इसको ड्रीम भी वैसे आ रहे हैं पर यहां पर यहां पर यहां पर यह रिवरसल क्यों गया इसके को लंबी कहानी है उस कहानी को हम फिर चल्चा करेंगे तो अगर हम इस रूप्रिक को वापत लेके चलते हैं इन दवाओं को समझने को कि यह दवाएं यहां पर क्यों आई तो आपको बहुत आसान हो जाएगा अब देखों इफेमनेट में हमने देखा है पल्चिला तो पल्चिला आलवेज है फीमेल रेंडी और किसी फीमेल किसी मेल में अगर हार्मोन डिस्ट्रब हो रहे हैं या उसका इड़ा पूर से जाला दिबलब हो रहा है इसके मून जाल अगर लेखना की बात-धिए पर्सनालिटी थो बहुत सक्सेश वुले तो अगर हम रिते स्ट्र देख की बात करें वह दो सक्सेश हो यहां पे दो लिगन कि पर सकता है तो रिटेख आई टॉश्य में डालने के बरायटा का और और ब्राइटा आयोड को यहां डालने के पीछे बजा है कि बराइटा कार इसने से कई दवाइए आजिए है जो जो उसमें भी क्यों आया अब आप यहां पर देखेंगे आपको दो है लेगे आई या फ्लोरिक एसीड हो कि है लोजें या आईडियम और यह आईडियम फ्लोरिक एसीड दो ट्रेटिव तीन हैलोजें हैलोजें की साथ है कि हैलोजें कहीं-घेन कहीं जैसे चाहिए लोगे शीड को हम देख लें वह बहुत ही लाइकोपोडियम सालीशिया इस्टेफी सेक्रिया वेरी वेरी एड़ेस्टिंग रेमडीज बट एयर एवेरी हाइपर सेक्षण रेमडीज प्लाटिना जो अगर मैनिस में भी जाती है वह जो सेक्षवल्टी को लेके इतने ज्यादा है कि वह उसका जो हार्मोन है वह क्यों इसके बारे में हम लोग लंबा एक लेक्षर लेंगे तो बताएंगे अपसे फ्लाइनम क्या ऐसे फ्लाइनम में में बहुत डिस्ट्रक्शन है तो यह दवाएं अगर आप जाद रखोगे इस रूब्रिक को बहुत आसानी से आप उठा सकते हो आपको इस तरह से पेशेंट के जो जेश्चर है जो जेश्चर है वही जेश्चर ही आपको काफी कुछ बताने में बता सकते हैं कि आगे जो हमारे पेशेंट है जब आप उठा लेते हैं तो आप उसकी परस्नालिटी के बहुत ही करेक्टरिस्टिक सिंप्टम को उठा लेते हैं तो आपको आपके लिए वो केस आसानों जालता है आसा करता हूं वो छोटी सा वीडियो है इसको समझने कोशिस करेंगे और कुछ अगर कोश्चन हो तो आप नीचे कमेंट में पूछिए तो मैं इसको फिर रिपलाई करता हूं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद